Hello everyone, welcome back to sweet simple life. So यहाँ पर जो मैंने लास्ट व्लॉग डाला था ना वॉलमार्ट शॉपिंग हॉल वाला, बस उसी के बाद का कंटिन्यू व्लॉग है ये। इवनिंग का टाइम था। सो, यहाँ पर जो मैं कटिंग बोर्ड लेके आई थी उसे मैं देख रही थी कि इसमें फ़िट हो रहा है या नहीं हो रहा है। सो, बहुत हार्डली फ़िट हो रहा था इसमें, हालांकि थोड़ा इनकन्वीनियंट तो होगा मेरे लिए, लेकिन मुझे ये बड़ा पसंद आया। सो, मैं इसे कंटिन्यू करूँगी, रखूँगी। वैसे भी मैंने इसके रैपर वगैरह फेंक दिया है, सो अब तो रखना ही पड़ेगा। सो बस उसको मैंने धोने के लिए रख दिया था। उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पे ग्रोसरी को थोड़ा सा सॉर्ट आउट करने के लिए। सॉर्ट आउट तो क्या यहाँ वहाँ उधर उधर हो चुकी है। होता है ना कई बार कि हमें एक चीज़ चाहिए, उसके आगे हमें दो चीज़ बिगाड़ के आते हैं, बस वही हालत यहाँ पर हो रखी है। सो यहाँ मैं सारी, वैसे भी मुझे इंडियन ग्रोसरी करने जाना है, तो कुछ चीज़ें मुझे चाहिए, लाइक राई है, इलायची वगैरह ख़त्म हो रखा है, तो सोचा यहाँ भी चेक कर लूँ कुछ लाना हो तो। सो ये सारी चीज़ें मैं सॉर्ट आउट कर रही हूँ। यहाँ स्पाइस बॉक्स है जो मैं अलग से रखती हूँ सारे स्पाइसेस इसके अंदर, उसमें चेक कर लिया मैंने। और ये होल पैकेट है जो एक्स्ट्रा ग्रोसरी हम लाते हैं, इस कंटेनर में मैं रख लेती हूँ जो एक्स्ट्रा पैकेट्स होते हैं उसको। सो यहाँ भी चेक कर रही थी कि क्या है मेरे पास और क्या लाना है। सो इसे भी अरेंज करके अच्छे से रख लिया है। और जो यहाँ पर ये वाइट बीन है ना, ये मेरा रूटीन का है जो हम कंटेनर में ग्रोसरी भरते हैं और उसके बाद जो बच जाती है ना, आधे अधूरे पैकेट होते हैं, वो मैं इसमें रख लेती हूँ। सो वो यहीं पे है जो लगता है कि एक्सपायर हो गया है। हालांकि एक्सपायर तो थोड़ा बहुत हुआ था, लेकिन क्योंकि हम फोर हफ्तों के लिए गए थे घूमने के लिए, तो कुछ चीज़ें ऐसी थी जो मुझे निकाल देनी थी इसमें से, वो निकाल दी मैंने, सॉर्ट आउट कर लिया इसमें से सब कुछ। और ये कुछ Indian snacks हैं, इस बिन में मैं Indian snacks रखती हूँ, सो वो भी यहाँ पर मैंने रख दिया। सो सारा कुछ अच्छे से सेट हो गया यहाँ पे। और इसके बाद ये सारा कुछ क्लीन करने के बाद मैं आ, फिर से किचन में चली गई, क्योंकि मुझे आज namakpare बनाने थे। आ, ऐसे कुछ कुछ भी ये स्केड्यूल नहीं था, बिना स्केड्यूल का ही ये सारा काम हो रहा था आज, लेकिन एक एक बाद एक बस होते चला गया। सो namakpare के लिए मैं यहाँ पर लूँगी दो कप गेहूं का आटा लिया है मैंने, एंड दो कप यहाँ पर मैं मैदा लूँगी। आप चाहो तो गेहूं का आटे से भी बना सकते हो, लेकिन मैदा डालने से थोड़े क्रिस्पी अच्छे ज़्यादा होते हैं। सो टू एंड टू लिया है यहाँ पे मैंने। उसके बाद मैं यहाँ पर इस इसमें दो टू एंड हाफ टीस्पून यहाँ नमक लूँगी एंड हाफ टी स्पून यहाँ पर मैं अजवाइन लूँगी।
वन टीस्पून जीरा डाल दूँगी इसके अंदर। वन टीस्पून यहाँ मैंने हल्दी ली है। दो बार आधी आधी स्पून करी है यहाँ पे, क्योंकि उसमें भी खाली होने को है तो एक साथ आ नहीं रही थी चम्मच में। उसके बाद यहाँ पर वन टीस्पून मैंने तीखी वाली मिर्ची ली है, रेड वाली, and one teaspoon Kashmiri red chilli powder ली, उससे कलर अच्छा आता है इसमें। एंड थ्री टीस्पून यहाँ मैं तिल लूँगी और दो टीस्पून शक्कर यहाँ पर लिया है मैंने। आप शुगर इसमें अवॉइड भी कर सकते हो, लेकिन इससे थोड़ा सा स्वीट टेस्ट अच्छा आता है। और लाइक वन टीस्पून जितना मैंने यहाँ पर क्रैक्ड ब्लैक पेपर लिया था। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें, लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। बस इस तरह से सारे मसाले इसमें मिक्स कर लो। उसके बाद मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप ऑयल लिया है। सो ये परफेक्ट मेज़रमेंट है ऑयल का। फोर कप आप कुछ भी लो, गेहूँ का आटा ले लो, मैदा ले लो, या फिर दोनों मेरी तरह आधा आधा ले लो, दो कप आटा और दो कप मैदा, लेकिन ये वन फोर्थ कप ऑयल ये इसका परफेक्ट मेज़रमेंट है। ये देखिए इस तरह से अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। अच्छे से लो आटे को मोइन दे देना है इसके अंदर। उसके बाद थोड़ा सा इस स्टेज पे आप चख सकते हो कि कुछ इसमें कम हो, लेकिन मैंने जैसे कहा ये परफेक्ट मेज़रमेंट है तो कुछ भी इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं थी। और वन कप यहाँ पर मैंने वाटर लिया है। सो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें आटा, टाइट आटा लगाना है इसका। इतना टाइट भी ना लगाएं कि बेलने में हार्ड हो और वो ड्राई हो जाए जब हम फ्राई करें तो। सो आटा ये बहुत ही ज़रूरी होता है किस तरह का होना चाहिए। सो यहाँ पर टोटल पानी मेरा वन कप एंड ऊपर से दो टेबलस्पून लगा था। One cup one cup and two tablespoon यहाँ पानी लगा था। सो जैसे मैंने कहा आटा में बहुत ध्यान रखना चाहिए, बहुत टाइट नहीं होना चाहिए, बहुत ढीला भी नहीं होना चाहिए। सो बस इसके लगा के मैंने आधे घंटे के लिए इसे रेस्ट दे दिया था। उसके बाद फिर से इसे अच्छे से मसल लिया था और इसके बाद लोई लोइयाँ बना ली थी। लोइयाँ भी बनाते हुए अच्छे से मसलते हुए मैंने बनाया था, आप देख सकते हो यहाँ पे। सो इस तरह से मैंने सारी लोइयाँ यहाँ बना ली हैं और मैंने काउंटर टॉप अच्छे से साफ़ कर लिया था। मैं इसी में अब यहाँ बेल लूँगी काउंटर टॉप के ऊपर ही, क्योंकि थोड़ी मैं बड़ी बड़ी बना रही हूँ ना रोटियाँ, सो वो चकले में इतना फिट नहीं होता। सो ये इस तरह से जल्दी से हो जाएगा, क्योंकि मैंने जैसे कहा आज मेरा बिल्कुल भी स्केड्यूल नहीं था इस ये, ये चीज़ें सारी करने का। सो बिना स्केड्यूल के ही बन रहा है यहाँ पे।
और मैं मॉर्निंग पर्सन हूँ, मैं मॉर्निंग में ज़्यादा प्रीफर करती हूँ ये सारी चीज़ें बनाने के लिए। और अभी ये ऑलमोस्ट नाइट होने को है और मेरा फ्रस्ट्रेशन लेवल <laughs> बढ़ते जा रहा है क्योंकि मैंने ही निकाला था ये सारे काम करने को। सो बस इस हिसाब से मैं जल्दी जल्दी ट्राई कर रही हूँ कि किसी तरह ये काम फिनिश हो जाए। सो, इसके बाद मैंने यहाँ फॉर्क से इसे होल कर लिया है इसमें और इसे हम कट कर लेंगे। अपने हिसाब से शेप दे दो, ट्रायंगल ले लो या स्क्वायर बना लो, कोई भी शेप दे सकते हो आप। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्लेट पे निकाल लिया था सबको सारा शक्कर पारे, और ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे क्योंकि मैंने जैसे कहा आटा बहुत ही अच्छा लगा है। अदरवाइज़ अगर अगर ढीला होगा तो वो चिपकेगा, लेकिन ये परफेक्ट था। सो इसी तरह से मैंने सारे यहाँ पर बेलने स्टार्ट कर दिए थे और ऑयल भी यहाँ गर्म हो गया है हमारा। ये देखिए मैंने मीडियम हाई फ्लेम पे रखा था और अब मैं ऑयल गर्म हो गया है तो मैं मीडियम पे कर दूँगी, मीडियम फ्लेम पे इसे। और इस तरह से मैं सारे शक्कर namakpare इसके अंदर डाल दूँगी। सो जैसे मैंने कहा ये इस तरह से आप एक साथ डालोगे तो अंदर जाके भी अलग हो जाएंगे क्योंकि आटा अच्छे से लगा है इसलिए। अगर आपका आटा ढीला है तो इस तरह से ना डालें, अदरवाइज़ वो चिपक जाएंगे अंदर और फिर इतने अच्छे से फ्राई भी नहीं होंगे। और ये जो करछी है ना ऑयल वाली, जो जिससे हम फ्राई करते हैं, इसे हमेशा इस तरह से सेपरेट प्लेट में रखना चाहिए, अदरवाइज़ सारा ऑयल हम जो फ्राई करके जो भी चीज़ फ्राई करते हैं उसके अंदर आप उसी में रखोगे तो ऑयल फिर से उसमें ड्रेन हो जाएगा। सो बस इसे मैंने मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इसे फ्राई किया था। एक बैच फ्राई होने में एटलीस्ट टेन मिनट लगते हैं इसे। सो शांति से इसे करना होता है काम, थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है ये। सो इसी तरह से मैंने सारे जैसे बेल लिए थे और कट करके मैंने प्लेट में रख लिया है और इसे ढक के मैं रख दूँगी एक साइड पे। और यहाँ मेरे सारे namakpare फ्राई भी हो चुके हैं। सो अब थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन लेवल थोड़ा कम होते जा रहा है। और देखिए आप देख सकते हो यहाँ कितना ऑयल यहाँ पे निकला है, ये करछी में से आते जाता है ना जैसे जैसे हम फ्राई करते हैं। सो इसलिए इस तरह से सेपरेट रखना चाहिए हमें प्लेट इसकी। सो यहाँ पर सारे मेरे namakpare रेडी हो गए हैं। और इसके यहाँ तो काम पूरा होता नहीं हम लेडीज़ों का, आगे भी होते हैं। सो सारा cleaning किचन, क्योंकि ऑयल वगैरह सब था और ये एग्जॉस्ट फ़ैन मुझे वैसे भी क्लीन करना था, सो लगे हाथ में उसे भी क्लीन कर दिया क्योंकि दिवाली आ रही है तो मुझे करना ही था। सो सोचा आज थोड़ी इतना देर हुआ है तो थोड़ी और ज़्यादा। सो ये सारा किचन वगैरह मैंने क्लीन कर लिया।
जैसे मैंने कहा कि आज के सारे काम मेरे बिना प्लान के ही थे, इसमें से एक भी प्लान नहीं किया था मैंने। लेकिन फिर चलो जब काम फिनिश होता है ना तब फील गुड होता है कि चलो हाँ एक काम फिनिश हो गया। सो आई होप सो आज का ये ब्लॉग आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो लाइक कमेंट ज़रूर से करना। चलिए फिर मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। Until then take care and bye bye.